नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 26 अप्रैल से बदली स्कूलों की टाइमिंग। Jharkhand के सरकारी स्कूलों की टाइमिंग 26 अप्रैल से बदल गई है। मौसम खुशनुमा होने के कारण स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस बाबत आदेश जारी कर दिया है। इसके अनुसार लू व काफ़ी गर्मी के कारण स्कूलों के समय में बदलाव किया गया था। उन्नीस अप्रैल से 25 अप्रैल तक के लिए शिक्षा विभाग ने ये आदेश जारी किया था। बारिश से मौसम में बदलाव के कारण पहले से निर्धारित समय पर बुधवार यानी 26 अप्रैल से स्कूल खुलेंगे। यानी प्राइवेट स्कूल का संचालन आरटीई अधिनियम व प्रबंधन के प्रावधानों के तहत होगा। बता दें, Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार की ओर से जारी आदेश के अनुसार अत्यधिक गर्मी एवं लू के कारण पिछले दिनों स्कूल के समय में बदलाव किया गया था। इसके तहत उन्नीस अप्रैल से 25 अप्रैल तक के लिए स्कूलों के समय में परिवर्तन किया गया था ताकि बच्चों को परेशानी नहीं हो। उनके स्वास्थ्य को ध्यान में रखकर शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किया था। अब हाल के दिनों में बारिश से मौसम सुहाना है, इस कारण अब 26 अप्रैल बुधवार से स्कूल पहले से निर्धारित समय पर खुलेंगे। Jharkhand के सरकारी, गैर सरकारी सहायता प्राप्त या अल्पसंख्यक स्कूल सहित सभी कोटि के स्कूल पहले से निर्धारित समय पर संचालित होंगे। Ranchi समेत Jharkhand के कई इलाकों में अब 27 अप्रैल तक तेज हवा के साथ बारिश होगी। इसको लेकर जारी येलो अलर्ट मौसम विभाग ने बढ़ा दिया है। मौसम विभाग ने रविवार को 26 अप्रैल तक का अलर्ट जारी किया था। इन तीन दिनों के दौरान दोपहर के बाद मौसम बदल सकता है, हल्की बारिश होगी और 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चलेगी। बता दें, अलर्ट के अनुसार किसी किसी इलाके में गर्जन और वज्रपात होगा। वहीं 27 अप्रैल को पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार व लोहरदगा के अलावा Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में भी हल्की बारिश हो सकती है। Ranchi में सोमवार दोपहर तेज हवा के साथ बारिश हुई। संथाल, कोयलांचल व कोल्हान में भी बादल बरसे। वहीं जमशेदपुर में 22 मिलीमीटर बारिश हुई। रामगढ़ में 14.5 मिलीमीटर, पश्चिमी सिंहभूम में 0.5 मिलीमीटर, खूंटी में 1 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। वहीं बारिश के कारण लोगों को गर्मी से हल्की राहत मिली है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने बाबू वीर कुंवर सिंह की प्रतिमा का किया अनावरण। बाबू वीर कुंवर सिंह विचार मंच की ओर से आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शिरकत की। इस दौरान उन्होंने वीर कुंवर सिंह की आदमकद मूर्ति का अनावरण किया। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने मंगलवार को वीर शहीद बाबू कुंवर सिंह की आदमकद प्रतिमा का अनावरण किया है। हरमू के नवनिर्मित कुंवर सिंह पार्क में लगाई गई इस मूर्ति के अनावरण के अवसर पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के अलावे निर्दलीय विधायक सरजू राय, विधायक अनूप सिंह, विधायक कमलेश सिंह, विधायक नवीन जायसवाल सहित कई गणमान्य अतिथि मौजूद थे। बता दें, बाबू वीर कुंवर सिंह विचार मंच के बैनर तले आयोजित इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को पारंपरिक रूप से पगड़ी पहनाकर और तलवार भेंट कर स्वागत किया गया।
Jharkhand में ईडी की लगातार कार्रवाई से नाराज झामुमो, सुप्रीम कोर्ट से संज्ञान लेने की अपील। झामुमो ने खासकर गैर भाजपा शामिल राज्य में ईडी की लगातार कार्रवाई पर सुप्रीम कोर्ट से दखल देते हुए स्वतः संज्ञान लेने की अपील की है। सीएमओ के प्रधान अपर सचिव उदय शंकर के घर में ईडी की छापेमारी पर पार्टी ने केंद्र सरकार और जांच एजेंसियों पर तीखा प्रहार किया। झामुमो के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने मंगलवार को झामुमो कैंप कार्यालय में आयोजित पत्रकारों से बात करते हुए कहा है कि सीएम, मंत्री एवं उनके अफसरों कर्मियों से रोजाना सैकड़ों लोग मिलते हैं। जो मिलने आते हैं वे जरूर लिखित फरियाद लेकर आते हैं। लोकप्रिय सरकार का यह दायित्व बनता है कि उनकी समस्या का समाधान करे। इसके लिए संबंधित अफसरों को फोन करे। संबंधित अफसरों को समस्या समाधान को लेकर फोन करना भी एक अजीब स्थिति बन गई। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि दो साल बाद जब कोरोना खत्म हुआ, सरकार ने काम करना शुरू किया था कि केंद्र सरकार ने एक साजिश के तहत जांच एजेंसियों को लगा दिया। ऐसा माहौल पैदा किया जा रहा है कि सरकार कोई काम ही न करे। अब ऐसा लगने लगा है कि न केंद्र सरकार खुद काम करेगी और न गैर भाजपाई सरकारों को काम करने देगी। 28 अप्रैल को खत्म हो रहा राज्य के 34 नगर निकायों का कार्यकाल। Ranchi नगर निगम समेत राज्य के 34 नगर निकायों का कार्यकाल 28 अप्रैल को समाप्त हो जाएगा। इसके साथ ही नगर निकायों में जनता द्वारा चुने गए जनप्रतिनिधियों के अधिकार समाप्त हो जाएंगे। वहीं निकायों के बोर्ड भी भंग कर दिए जाएंगे। इसके बाद मेयर, डिप्टी मेयर, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, वार्ड पार्षद सभी अधिकार विहीन हो जाएंगे। नगर निकायों की ओर से वाहन, वेतन सहित मिलने वाली सभी भत्ते भी बंद कर दिए जाएंगे। अगर इन चुने हुए जनप्रतिनिधियों को सेवा विस्तार नहीं दिया जाता तो सरकार द्वारा निकायों के अधिकारियों को ही सारा पावर सौंप दिया जाएगा। इसके बाद लोगों को अपने छोटे मोटे कामों को करवाने के लिए पार्षदों की जगह पदाधिकारियों के दफ्तर के चक्कर लगाने पड़ेंगे। जेएसएससी ने रिम्स में तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति के लिए होने वाली परीक्षा की बदली तारीख। रिम्स में तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति के लिए मुख्य परीक्षा अब 12 मई को होगी। इससे पहले यह परीक्षा 29 अप्रैल को होने वाली थी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने मंगलवार को इस परीक्षा की संशोधित तिथि घोषित की है। यह परीक्षा Ranchi के विभिन्न केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। आयोग इस परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रवेश पत्र डाक से नहीं भेजेगा। परीक्षार्थी इसे आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। आयोग इसके लिए शीघ्र लिंक जारी करेगा। बता दें, इस परीक्षा के माध्यम से रिम्स में तृतीय श्रेणी के चौंसठ पदों पर नियुक्ति होगी। पूर्वी सिंहभूम में कस्तूरबा स्कूल की 150 छात्राएं कोरोना पॉजिटिव। पूर्वी सिंहभूम जिले में लगातार दूसरे दिन बड़ी संख्या में कोरोना के मरीज मिले हैं। कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है, जिससे स्वास्थ्य विभाग के साथ साथ शिक्षा विभाग भी सकते में है। बता दें, मंगलवार को जिले में कुल 3000 से अधिक लोगों की कोरोना जांच हुई। इसमें 117 पॉजिटिव मिले हैं। संक्रमितों में दोनों दिनों में 150 संक्रमित छात्राएं मिली हैं। सोमवार को 43 छात्राएं संक्रमित मिली थी।
सिविल सर्जन डॉक्टर जुझार मांझी ने बताया कि मंगलवार को पूरे जिले के कस्तूरबा विद्यालय और नेताजी सुभाष स्कूल में जांच अभियान चलाकर कोरोना की जांच की गई। इसमें सुंदरनगर कस्तूरबा विद्यालय में पचपन छात्राएं, चाकुलिया कस्तूरबा विद्यालय में चार, डुमरी कस्तूरबा विद्यालय में पंद्रह, पोटका कस्तूरबा विद्यालय में दस, गोलमुरी नेताजी सुभाष स्कूल में एक संक्रमित मरीज मिले हैं। स्कूलों में आइसोलेशन वार्ड बनाकर सभी का इलाज किया जा रहा है। जे टेट परीक्षा को लेकर एचसी ने सरकार से मांगा जवाब। Jharkhand में छह साल से जे टेट परीक्षा नहीं होने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने पूछा है कि जब शिक्षक नियमावली के तहत प्रत्येक वर्ष जे टेट की परीक्षा ली जानी है तो अब तक परीक्षा क्यों नहीं ली गई। जस्टिस रंगोन मुखोपाध्याय की अदालत में इस मामले पर सुनवाई हुई है। बता दें, कोर्ट ने अब इस मामले में अगली सुनवाई के लिए 26 जून की तिथि निर्धारित की है। इस संबंध में प्रियंका कुमारी यादव सहित अन्य सात की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। सुनवाई के दौरान प्रार्थियों के अधिवक्ता ललित कुमार सिंह ने अदालत को बताया कि Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली 2019 की गाइडलाइन के अनुसार प्रत्येक वर्ष जे टेट की परीक्षा आयोजित की जानी है। इसके बाद भी सरकार की ओर से अब तक कुछ नहीं किया जा रहा है। Ranchi की युवती का मामला पहुंचा थाना, डीएसपी से मिलकर की शिकायत। बन्ना गुप्ता के वायरल वीडियो प्रकरण में Ranchi के एक युवती ने हटिया डीएसपी से मिलकर अपनी शिकायत दर्ज कराई है। डीएसपी ने महिला की शिकायत को जगन्नाथपुर थाना को फॉरवर्ड कर दिया है। बता दें, Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता से जुड़े वायरल हुए अश्लील वीडियो को लेकर Ranchi के एक युवती ने हटिया डीएसपी को आवेदन देकर पूरे मामले की जाँच की मांग की है। रूबिका हत्याकांड के अंतिम आरोपी गिरफ्तार। रूबिका पहाड़िन हत्याकांड के अंतिम आरोपी सलीम अंसारी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। सोमवार शाम आरोपी सलीम बाइक से कहीं जा रहा था, तभी बोरियो पुलिस ने उसे चतरा धोंगरा के पहाड़ी होटल के पास से गिरफ्तार कर लिया है। सिमडेगा से पीएलएफआई के चार सदस्य गिरफ्तार। सिमडेगा में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने हथियार के साथ चार पीएलएफआई सदस्य को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। गिरफ्तार किए गए अपराधियों के नाम विष्णु मांझी, आयुष टेटे, अनिल बाड़ा और दर्शन अग्रवाल बताया जा रहा है। इनके पास से नाइन एम एम की देसी लोडेड पिस्टल एक, देसी लोडेड कट्टा एक, नाइन एम एम का दो जिंदा कारतूस, दो पीएलएफआई का पर्चा, एक स्मार्टफोन एवं पाँच कीपैड मोबाइल, एक सफ़ेद रंग का टीवीएस अपाची बाइक, काला रंग का एक स्कूटी बैग सहित अन्य सामान बरामद किए गए हैं। जल, जंगल व जमीन की लूट के खिलाफ होगा आंदोलन। Jharkhand में विस्थापन के मुद्दे पर सरकार उदासीन है। राज्य में विस्थापन का तीसरा दौर शुरू हो गया है। जब से कारपोरेट परस्त भाजपा की मोदी सरकार ने कोयला खनन का काम निजी खिलाड़ियों के हवाले करना शुरू किया है, तब से स्थानीय प्रशासन व आउटसोर्सिंग कंपनियों द्वारा नियम कानून को ताक पर रखकर और ग्राम सभा को दरकिनार कर जबरदस्ती भूमि अधिग्रहण किया जा रहा है। वाम दलों और धर्मनिरपेक्ष पार्टियों की संयुक्त बैठक को संबोधित करते हुए सीपीआई के पूर्व सांसद भुवनेश्वर प्रसाद मेहता ने मंगलवार को ये बातें कही।
भुवनेश्वर प्रसाद मेहता ने कहा है कि ताज़ा मामला हजारीबाग जिले के अदानी इंटरप्राइजेज को आवंटित गोंदलपुरा कोयला खदान का है, जहां जिला प्रशासन द्वारा बुलाई गई जन सुनवाई में ग्रामीणों के प्रचंड बहुमत ने कोयला खदान के लिए जमीन देने से इनकार कर दिया। सरकारी स्कूलों में मातृभाषा में दी जा रही एजुकेशन। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अक्सर कहते हैं कि देश के कई राज्य आज अपनी परंपरा, संस्कृति और भाषा को साथ लेकर अग्रणी राज्यों में शामिल हैं, लेकिन Jharkhand में यहाँ के स्थानीय भाषाओं को प्रमुखता नहीं दी गई। यही वजह है कि Jharkhand पिछड़ा रहा है और सरकार की योजनाओं का शत प्रतिशत लाभ लोगों को नहीं मिल पाया। अगर स्थानीय भाषा में उन्हें योजनाओं की जानकारी दी जाती तथा स्थानीय भाषा में उनसे संवाद होता तो योजना का लाभ लोगों को जरूर प्राप्त होता। मुख्यमंत्री की पहल पर राज्य के सभी अधिकारी और कर्मचारी अब जोहार शब्द से अपना संवाद शुरू करने लगे हैं। बिहार से Ranchi जा रही बस को ट्रेलर ने मारी टक्कर, दो की मौत, चौदह रिम्स रेफर। चुट्टूपालू घाटी के गंडके मोड़ के पास मंगलवार की सुबह साढ़े पाँच बजे ट्रेलर व बस में टक्कर हो गई। इससे बस पर सवार दो लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि दर्जनों यात्री घायल हो गए। ट्रेलर चालक व खलासी समेत गंभीर रूप से घायल चौदह लोगों को बेहतर इलाज के लिए रिम्स Ranchi रेफर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि बख्तियारपुर से Ranchi जा रही बदौनी नामक रात्रि सेवा यात्री बस को एक ट्रेलर ने टक्कर मार दिया। इससे बस अनियंत्रित होकर पलट गई। हादसे के बाद कोहराम मच गया। बन्ना गुप्ता कांड में नया मोड़, बीजेपी विधायक के पास आया अश्लील वीडियो कॉल। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के वायरल हो रहे आपत्तिजनक वीडियो ने राज्य की राजनीति में भूचाल ला दिया है। भाजपा वायरल वीडियो को लेकर राज्य सरकार और Jharkhand कांग्रेस दोनों पर हमलावर है। मुद्दा इतना गंभीर है कि नई दिल्ली ने इसे लेकर राज्य कांग्रेस से जानकारी मांगी है। सूत्रों की माने तो कांग्रेस मुख्यालय इस विवाद पर बन्ना गुप्ता से सफाई मांग सकती है। ऐसा भी कहा जा रहा है कि कर्नाटक चुनाव के बीजेपी इसे कोई मुद्दा न बनाए, इसके लिए कांग्रेस बन्ना गुप्ता पर कोई बड़ा एक्शन भी ले सकती है। अब इस घटना में एक नया मोड़ सामने आया है कि भाजपा विधायक ने मंगलवार को प्रेस रिलीज कर बताया है कि सोमवार देर रात उनके पास भी अज्ञात नंबर से एक व्हाट्सएप कॉल आया था। उन्होंने बताया कि जैसे ही उन्होंने फोन उठाया तो किसी महिला की आवाज़ सुनाई दी। जगरनाथ महतो के निधन के बाद कौन संभालेगा उनकी विरासत? राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के असमय निधन के बाद से डुमरी विधानसभा सीट खाली हो गई है। इन विधानसभा सीट पर निकट भविष्य में उपचुनाव होना तय है। इसे लेकर डुमरी विधानसभा में अभी से राजनीतिक सियासत गर्म हो गई है। डुमरी विधानसभा सीट से विधायक का सपना पाले कई नेता उपचुनाव में भाग आजमाने के लिए पार्टियों के वरिष्ठ नेताओं से लॉबिंग करने में जुट गए। वहीं कई नेता जनसंपर्क कर जनता की नब्ज टटोलने का प्रयास करना भी शुरू कर चुके हैं। हालांकि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की विरासत कौन संभालेगा, शिक्षा मंत्री के पुत्र अखिलेश कुमार महतो उर्फ राजू या उनकी पत्नी बेबी देवी, फिलहाल इस संबंध में अब तक कुछ भी स्पष्ट नहीं हो पाने से बाजार में चर्चाओं का बाजार गर्म है।
सरजू राय ने कहा, बन्ना गुप्ता के लोगों ने महिला की इज्जत को उछाल दिया। आपत्तिजनक वीडियो में दिखने वाली महिला का बयान जारी होने पर विधायक सरजू राय ने कहा है कि अब तक हम लोग महिला की इज्जत बचा रहे थे, लेकिन मंत्री बन्ना गुप्ता के लोग ही उनकी इज्जत उछाल रहे हैं। हमने महिला का अब तक नाम नहीं लिया था, लेकिन अब वह खुद ही बता रहे हैं कि वह मैं ही हूँ। विधायक ने कहा है कि मैंने दोनों वीडियो देखा है, जिसमें एक में उसका चेहरा दिख रहा था, जबकि अभी वाले वीडियो में उसका चेहरा छिपाया गया है। मंत्री बन्ना गुप्ता के कार्यालय से यह वीडियो कैसे जारी हुआ, यह भी सवाल है। दूसरा सवाल है कि यदि उन्होंने अपने पति के साथ वीडियो चैट किया था तो यह वीडियो बाहर कैसे आया? यह काम उन्होंने स्वयं किया या उसके पति ने, जांच का विषय है। इनकी स्क्रीनिंग रिकॉर्डिंग में बन्ना गुप्ता कैसे दिख रहे हैं? पहले वाले वीडियो में बन्ना गुप्ता महिला से बात करते हुए दिख रहे हैं। पुलिस को महिला, उनके पति और बन्ना गुप्ता तीनों के मोबाइल फ़ोन की फोरेंसिक जांच करनी चाहिए। हावड़ा नई दिल्ली रेल मार्ग पर एकाएक टेढ़ी मेढ़ी हो गई रेल पटरी। हावड़ा नई दिल्ली रेल मार्ग पर धनबाद से गया के बीच रेलवे ट्रैक एकाएक सांप की तरह टेढ़ी मेढ़ी हो गई। दिलवा से नाथगंज के बीच हुई इस घटना के कारण तेज गति से चल रही हटिया पूर्णिमा कोर्ट कोसी एक्सप्रेस को रोकना पड़ा। सरपट भाग रही ट्रेन उसी पटरी से गुजरने वाली थी। चंद मिनटों की और देर हो गई होती तो यात्रियों से भरी पूरी ट्रेन पलट सकती थी। बता दें, दिन के तकरीबन साढ़े दस बजे हुई घटना के बाद से हावड़ा से नई दिल्ली रेल मार्ग पर रेलवे सेवा रोक दी गई है। मरीजों की मददगार 108 एम्बुलेंस एक्सपायर। मरीजों की सहायता गाड़ी 108 एम्बुलेंस अपनी पाँच साल की कार्यकाल पूरी कर चुकी है। कईयों की हालात जर्जर हो चुकी है। इसके बाद भी एम्बुलेंस Ranchi की सड़कों पर सरपट दौड़ती दिख रही है। मरीजों की सेवा में लगी एम्बुलेंस कहीं मरीजों की दुर्घटना का कारण बन रही है। इसके बावजूद भी प्रबंधन की ओर से गंभीरता नहीं दिख रही। गौरतलब है कि राजधानी Ranchi में लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा मुहैया कराने के लिए सरकार ने 108 एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत की थी, जिसके तहत राज्य भर के मरीजों को मुफ्त में एम्बुलेंस सेवा दी जाती है। इससे उन्हें गंभीर स्थिति में अस्पताल तक पहुंचाने का काम किया जाता है। देवघर डीसी के खिलाफ पीड़क कार्रवाई पर रोक जारी। देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री की याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट में मंगलवार को सुनवाई हुई। अदालत ने देवघर डीसी के खिलाफ पीड़क कार्रवाई पर रोक के आदेश को विस्तार देते हुए मामले की अगली सुनवाई के लिए चौदह जून की तारीख मुकर्रर की है। वहीं हाई कोर्ट के निर्देश के बाद गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे की ओर से जवाब दाखिल कर दिया गया है। Jharkhand हाई कोर्ट के न्यायाधीश जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी के कोर्ट में देवघर डीसी की याचिका पर सुनवाई हुई। उनकी ओर से अधिवक्ता इंद्रजीत सिन्हा और अजय शाह ने पक्ष रखा। बता दें, वर्ष 2022 में फ्लाइट टेक ऑफ करने को लेकर हुए विवाद के बाद सांसद निशिकांत दुबे ने देवघर डीसी के खिलाफ जीरो एफआईआर दर्ज कराई है।
विश्व सरना धर्म कोड जनसभा के लिए जन जागरण अभियान चला रहा आदिवासी सेंगेल। आदिवासी सेंगेल अभियान की ओर से मंगलवार को करनडीह क्षेत्र की पांच आदिवासी बस्तियों में अलग अलग बैठकें आयोजित की गई। सभी बैठकों में राष्ट्रीय अध्यक्ष सह पूर्व सांसद सालखन मुर्मू मौजूद रहे। बैठक का मुख्य उद्देश्य आगामी 30 जून को कोलकाता में प्रस्तावित विश्व सरना धर्म कोड जनसभा को सफल बनाना है। इस दौरान उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए पूर्व सांसद ने लोगों से जनसभा में ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में भाग लेने की अपील की। साथ ही आदिवासी रीति रिवाज, सभ्यता, संस्कृति के आड़ में दोहन करने वाले समाज के लोगों से सावधान किया। उन्होंने कहा है कि जब तक सभी जागरूक नहीं होंगे, इसी तरह सभी का शोषण एवं दोहन होते रहेगा। धन्यवाद।